हेलो फ्रेंट्स आप सभी को पते ही होगा cbsc बोर्ड ने 7 जुलाई 2020 को एक नोटिफिकेशन दिया है जिसमें डिकलेर किया है कि क्लास 9-12 जैसा कि लोगडाउन की वज़े से स्कूल में मैनुवल क्लास नहीं लग पा रही तो ओनलाइन क्लास की वज़े से अब जो स्लेवस है वो जितना पहले था उससे 30% रेडियोज हो गया है तो आज मैं आपके साथ 10th क्लास के मैथमेटिक सब्जेक्ट का स्लेवस डिस सब्सक्राइब है तो आज मैं आपको एक्सेसाइज वाइज चैप्टर वाइज फुल डिटेल में क्लास 10th मैथमेटिक्स का स्लेवस पताऊंगा चाहे स्टूडेंट्स आपने बेसिक अटोप्ट किया है यह आपने स्टेंडर्ड मैथमेटिक्स से उप्ट कर रहा है तो द कि और 15 ही रहेंगे चैप्टर्स कोई भी कटनी हुआ चैप्टर्स सभी हैं सेकंड यह भी है कि आपने यह नहीं सोचना कि जो टॉपिक कट चुके हैं वो हम नहीं करेंगे क्योंकि आपने 10th क्लास के बाद हाइयर स्टेडी में जाना है तो जो टॉपिक रिमूब हुए है वो आपके हाइयर स्टेडी में यूज होंगे यह जो डिड़क्शन की है जो यह स्लेव से रिडियूज किया गया है यह सिर्फ इसी सेशन के लिए किया गया है ड्यू टू लॉक्टाउं ड्यू टू कोविड नाइंटें तो आपने यह नहीं सोचना कि हम सिर्फ जो टॉप अब बचे हैं वही करेंगे जो रिमूव होगे वह नहीं करने क्योंकि वह भी आपने करनी है यह तो सिर्फ एक्जामिनेशन पॉइंट ऑफ यू से आपको टॉपिक डिड़क्शन बतानी है कि फाइनल एक्जाम में सिर्फ यह टॉपिक आएंगे वैसे आपने जब आप स् लिंक्ट हैं तो यह नहीं सोचना कि रिमूव टॉपिक हम करने ही नहीं है यह बोड ने क्लियरली लिखा हुआ है कि नेक्स्ट यर से यही सेम स्लेव आएगा सिर्फ इसी सेशन के लिए स्लेव जो है थोड़ा 30 प्रसेंट हम ने रिडियूज किया है तो जो टॉपिक कट कि एक बार अच्छे से त्यारी करके उनको फिर छोड़ देंगे तो आईए हम देखते हैं अब स्टार्टिंग से की बोर्ड के अकॉर्डिंग कौन-कौन से टॉपिक हैं और कौन-कौन से टॉपिक रिमूव हैं तो आज मैं यह टैंथ क्लास के मैं सब्जेक्ट के टॉपि इक वाइज चैप्टर वाइज आपके साथ डिसकस कर रहा हूं आप हो सकते तो साथ में अन्सीयाटी बुक रख लें और जैसे जैसे मैं आपको उपता रहा हूं उसके साथ आप नोट करते रहें और प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर कर रियल नंबर में टॉपिक रिमूवड युकलीड डिवीजन लैमा तो सिर्फ युकलीड डिवीजन लैमा जो है वो रिमूव हूँ है बाकी आपका एस्टी जैस लेवस तो देखें आपकी बुक के अगॉडिंग जो एक्सरसाइज 1.1 है यह एक्सरसाइज 1.1 जो है यह जब आपकी रिमूव हो चुकी है बाकी 1.2 1.3 & 1.4 बाकी ओल एक्सराइज आपने एस्टीज करनी है तो इसमें आपका जो रिमूव टॉपिक है क्लियर ली बोड ने लिखा है कि रियल नंबर चैप्टर में युकलीड डिवीजन लैमा आपने रिमूव करना है तो सिर्फ यह फर्स्ट कर्ट होई है बाकी आपने एस्टीज करने हैं next second chapter देखे second chapter हमारा है polynomial तो प्लोम्या में देखें क्या लिखा है वोड़ने पौल्णोम्याँ चैप्टर मेंया आपकां टोपिक जो रिमूव हुआ है इसमें लिखा है polynomial chapter statement and simple problem on division algorithm for polynomial तो इसमें आपने क्या करना है इसमें आपने first exercise जो है 2.1 वो भी exercise करनी है यह 2.1 जो है यह भी आपने exercise ही करनी है पहले की तरह ही जो आपके exercise 2.2 है यह भी आपने exercise करनी है और जो exercise 2.3 है जिसके अंदर division algorithm यूज हो रहा है तो यह division algorithm आपने नहीं करना आप यह division algorithm जो है यह आपका remove हो चुका है तो division sorry polynomial में आपका जो है यह इसने लिखाया कि statement or simple problem to division algorithm तो जो division algorithm 2.3 जो है वह आपकी कटो चुकी है और 2.3 2.4 आपके optional है तो यह optional जो exercise है यह आपने basic students नहीं करेंगे सिर्फ जो standard जिरोंने option यूज किया वो करेंगे next हमारा है chapter 3 pair of linear equation in two variable तो देखे बोर्ड की instruction के according pair of linear equation में क्या लिखाया यह नोने pair of linear equation में mention है cross multiplication method तो जो cross multiplication method है वह कट हूँ है only बाकी आपने third chapter सारा के सारा asd करना है देखे topic removed और chapter chapter हमारा है linear equation pair of linear equation तो pair of linear equation में हमने जो है pair of linear equation में सिर्फ cross multiplication method छोड़ना है तो हमारी book के according बाकी सारी की सारी exercise ऐसे ही करेंगे यह एक आपकी exercise है 3.3.4 exercise में sorry 3.5 exercise है जो उसमें आपका question number one लिखा है 3.5 exercise में कि solve by cross multiplication और question number three है आपका solve by cross multiplication तो cross multiplication आपने छोड़ना है बाकी आपने जितना भी chapter है 3 chapter 3 वो सारा का सारा asd ही करना है only एक ही deduction उसमें कट किया है कि cross multiplication method हम नहीं करना next हमारा है fourth chapter fourth chapter में देखे quadratic equation तो quadratic equation में है situational problem based on equation reduceable to quadratic equation तो इसमें जो topic remove हुआ है fourth chapter में situation problems based on equation reduce reducible to quadratic equation कि हमने quadratic equation को reduce यूज नहीं करना means जो हमारी word problem है chapter fourth quantity question में जो word problems है वो हमने नहीं करनी आप जैसे कि 4.1 exercise है तो only first question करना है second question हमने नहीं करना क्योंकि word problem है ऐसा ही 4.2 exercise जो है 4.2 exercise में भी हमने only first question करना है 4.2 में first question question दो exercise करना है second से लेके जो six question है यह हमारी word problem है तो word problem हमने नहीं करनी यह हमारी cut हो चुकी है और essay next हमारा 4.3 जो है इसमें method of completes के रहा है यह भी हमने नहीं करना क्योंकि 14 जो chapter 4 है उसमें हमारे पास जो syllabus given है उसमें only उसमें सिर्फ दोई method mention है बोड के according है दोई method mention है देखे quadratic equation जो हमारा बोड का इस बाइ factorization and by quadratic formula तो बोड की instruction के according सिर्फ हमारे उसमें एक तो बाइ factorization method है और एक क्या by quadratic formula तो इट मींस हमारे पास यहां पे complete square method नहीं है तो इसमें से एक तो complete square method नहीं करना और second आपने जो word problem है वो भी fourth chapter में नहीं करनी ऐसे जो third chapter था हमारा pair of linear equation इसमें भी इन्होंने देखो दिखा हुआ है कि pair of linear equation in two variable and graphical method of their solution graphical method करने है means यहां पे दिखा हुआ है by substitution and by elimination तो substitution और elimination तो करना है ग्राफिकल भी करना है सिर्फ cross multiplication method नहीं करना आपने और second chapter में भी देखे यह क्या क्या है यह जीरो जो polynomial means two point one exercise है और relationship between zeros and coefficient of quadratic polynomial तो means यह आपकी second exercise है तो second chapter में आपने first और second exercise करनी है third exercise हमने नहीं करनी ऐसा ही chapter 3 में हमने टोटली चैप्टर स्टी करना है सिर्फ जो cross multiplication method है वो question नहीं करने और chapter fourth हमारा quadratic equation जो है यह हमने सारा ही करना है मिस एक तो हमने complete square method नहीं करना क्यों नहीं करना क्योंकि इसमें दो ही method mention है जो board की instruction है इसमें लिखा हुआ है solve by elimination and by substitution sorry by factorization method and coordinate और word problem भी हमने नहीं करनी next देखे chapter 5 chapter 5 में देखे chapter 5 में भी हमने 5.1 xi भी complete करनी है जो xi 5.1 है वो हम सारी करेंगे जो 5.2 xi जा है वो भी हम सारी की सारी करेंगे और जो हमारी xi 5.3 है तो 5.3 में हमने only simple question करने है यह word problem नहीं करनी word problem जो है वो आपकी cut हो चुकी है slave से देखे deleted option में जो board ने option दिया है यहां पर देखे chapter 5 चैप्टर 5 हमारा है arithmetic progression तो arithmetic progression में देखे इन्होंने mention किया हुआ है कि remove topic कौन सा topic remove है application in solving daily life problem based on sum of end terms तो जो हमारा fifth chapter में remove हुआ है वह application in solving daily life problem तो जो daily life problem है वो remove हो चुका है topic में जो हमारी यह chapter 5 में word problem है यह सारी word problem हमारी जर्नल लाइफ डेली लाइफ से यूज से थी तो यह सारी की सारे question एकसा ही 5.3 में जो word problem है यह हमारी कट हुई है बाकी सारा का सारा chapter as teach है तो बाकी हमने 5.1 भी as teach करनी है 5.2 भी as teach करनी है 5.3 के जो है वह हम first 14 question करेंगे नेक्स्ट वारे question जो है 15 से लेके 20 तक यह हमने नहीं करने और ऐसा ही जो 5.4 एकसाइज है optional एकसाइज तो यह optional एकसाइज हो है इसमें भी question number 1 & 2 यह 2 questions सिर्फ करने है बाकी हमने नहीं करने नेक्स chapter हमारा है chapter 6 triangle तो triangle में भी देखे क्या cut हुआ है triangle में भी topic remove में देखे जो बोड की instruction के according हमारे पास है topic remove proof of flowing theorems are deleted दो theorems delete हुई है एक तो है the ratio of the area of two similar triangles is equal to the ratio of square of their corresponding side एक तो यह theorem cancel हुई है और second है हमारी inner triangle if this scale of one side is equal to the sum of scale of other two side then angle opposite to first side is a right triangle तो यह six chapter में हमारे पास दो theorems थी एक तो आपकी है exercise 6.4 में तो exercise 6.4 से पहले एक theorem थी area वाली यह देखे पेज नंबर हमारा है NCIT book में 141 और इसमें हमारी theorem number 6.6 है यह हमारी delete हुई है यह theorem नहीं करनी और ऐसे एक fifth exercise में theorem थी हमारी Converse of Pythagoras theorem page number 146 पे theorem number 6.9 जो है यह भी आपकी delete हो चुकी है यह भी अब नहीं आएगी तो chapter 6 में से सिर्फ theorem number 6.6 जो की page number 141 पे है page number 141 पे हमारी 6.6 theorem और page number 146 पे theorem number 6.9 यह दो theorem से हमारी cut हुई है remove हुई है slave से बाक्की आपने six chapter as t सारा करना है जो आपकी book में है next देखे chapter number 7 chapter number 7 हमारा है coordinate geometry तो coordinate geometry में भी देखे क्या deduction हुई है तो coordinate geometry में हमारे पास topic remove coordinate geometry तो इसमें remove हुआ है area of triangle तो area of triangle का meaning है कि जो आपकी 7.1 exercise है वो तो आपका distance पूर्ण है यह भी आपने complete की complete stage ही करनी है जो 7.2 exercise है वो आपकी section फोर्णा तो 7.2 section फोर्णा भी आपने stage करने है जो हमारी 7.3 exercise है वो आप delete हो चुकी है 7.3 थी हमारी area of triangle तो यहां पे लिखा हुआ है clearly बोड़ने कि जो topic remove हुआ है वो कौन सार topic remove हुआ है area of triangle remove हुआ है तो area of triangle जो है वो आपने नहीं करना जो 7.4 exercise है वो optional exercise है तो optional का मीन्स है वो 7.4 exercise जो optional है यह सिर्फ standard maths वाले करेंगे basic mathematics वाले यह 7.4 exercise नहीं करेंगे तो only standard mathematics वाले इसको करेंगे तो 7 chapter में से 7.1 भी करनी है 7.2 भी करनी है 7.3 जो आपकी area of triangle वो topic remove हो चुका है area of triangle देखे topic remove में mention कर दिया रहने तो 7.3 exercise हमने नहीं करनी और 7.4 exercise basic वाले नहीं करेंगे only standard mathematics वाले करेंगे next हमारा है chapter 8 चैप्टर 8 था introduction to trigonometry तो introduction to trigonometry में देखे क्या हमारा इसमें cut हुआ है तो यह देखे remove topic में trigonometry introduction to trigonometry में motivation the ratio whichever are defined at 0 to 90 और trigonometry ratio of complementary angle की जो complementary angle के 4 नहीं है वह कट हुए है बाकि आप का स्टी जाएगा तो इसमें भी आपने जो exercise 8.1 है 8.1 आपने स्टी सारी करनी है जो 8.2 आपकी है वह भी स्टी करनी है और जो आपकी exercise 8.3 है वह आप delete हो चुकी है क्योंकि 8.3 जो है यह complementary angle की है तो यह आपकी delete हो हो चुकी है और जो 8.4 है यह आपकी as teacher slaves में यह बट यह लिखा है कि आप simple question आएंगे मिस आपको only ncrt की question करने है तो सिर्फ ncrt को करोगे तो आपकी यह same आएंगे तो एक बार दोबारा से देखने chapters में यह तो मैंने आपको remove topic दिखाए है कि remove क्या क्या हुआ है अब जो slaves revise हुआ है मिस एक बार दोबारा से मैं पता रहा हूं four chapter की discuss कर चुके है fifth chapter में लिखा है कि motivation for studying arithmetic progression of nth term and sum of the first and term means simple question है एक तो सम और एक सम का topic है तो यहां पर कहीं भी नहीं लिखा कि word problem आएंगे मिस application का topic जो है वो ड्लीट हो चुका है तो simple हमारी word problem आएंगी और next chapter 6 जो है triangle triangle में आपको बता चुका है कि बाकी सब आएगा सिर्फ दो थे और मिसकाट हुई है और coordinate geometry chapter 7th में concept of coordinate geometry graphs of linear equation distance for na and section for na तो यह अब हमारा सलेवस है distance for na section for na तो 7.1 exercise है distance for na 7.2 section for na 7.3 जो है tri area of triangle वो आपकी remove हो चुकी है और ऐसे ही chapter 8 में देखिए chapter 8 हमारा है introduction to trigonometry तो इसमें क्या आएगा trigonometry ratio of an acute angles of right angle to angle means 8.1 x ही आपकी सारी आएगी proof of their existence यह proof की जरूरत नहीं है ऐसे values of trigonometry ratio at 30 degree 45 60 जो हमारे angles थे जो हमारे यह special angle value table थी इस table में हमारा 0 degree और जो 90 degree है जो 0 degree angle की value है और जो 90 degree angle की values है यह आपकी cut हो चुकी है 0 degree और 90 degree आपकी remove हो चुकी है आप सिर्फ दो ही values होंगी तीन ही 30 degree 45 और 60 यह clearly देखे इसमें स्लेवस में लिखा हुआ है कि values of trigonometry ratio of 30 degree 45 and 60 and relation between the ratio और एक trigonometry identity में है proof and application of identity science care plus cost care equal to one एक इस identity का proof आएगा and only simple identities to be given और simple identities आएंगी clear next हमारा है chapter 9 चैप्टर 9 है हमारा application of trigonometry तो application of trigonometry में देखिए जो topic हमारा है application of trigonometry height and distance इसका अधर नहीं है चैप्टर 9 है height and distance तो इसमें no deletion तो means कोई भी deduction नहीं होई कोई भी deletion नहीं होई तो chapter 9 आपका है जो आपका ncrt book में वो complete करना है वैसे इसमें एक ही आपकी exercise थी तो 9.1 exercise में total आपके 16 questions है तो यह आपने all question करने है all examples करने है तो 9 chapter 9 में कोई भी deduction नहीं होई chapter 9 आपका seem आएगा ऐसे ही next हमारा है chapter 10 chapter 10 है हमारा circle तो chapter 10 जो circle है इसमें भी देखिए बोर्ड ने जो mention किया चैप्टर circle no deletion तो no deletion means no deduction कोई भी topic remove नहीं हुआ chapter circle जो है वो आपका complete SDG आएगा जितना भी पहले चैप्टर था 10 यह भी पहले ही चोटा सा topic था इसमें भी फर्स्ट एक्साइज हमारी basic है है basic definitions of circle and tangent and normal और 10.2 एक्साइज है यह भी बिल्कुल simple है तो दो ही एक्साइज थी कुछ limited ही कोशन थे approximately 20 कोशन ही है तो सिर्फ यह ही आएंगे इससे extra कोई नहीं आएगा next हमारा है chapter 11 तो chapter 11 में देखे क्या remove हुआ है chapter 11 है हमारा construction तो construction में इन्हों कर रहा है construction of triangle similar to a given triangle तो यह आपका topic जो है यह topic removed हुआ है construction of triangle similar to given triangle तो इसमें देखे अब जो 11.1 एक्साइज है इसमें आपने only first question करना है first question तो करना है जो other questions है वो आपने नहीं करने वो सारे question जो थे 11.1 एक्साइज में जितने भी question है वो सारे आपके यही थे construction of triangle and then also constructed similar triangle तो यह आपके 11.1 एक्साइज है only first question करना है बाकी कोई नहीं करना और 11.2 एक्साइज आपने सारी complete करनी है क्योंकि 11.2 एक्साइज में आपके है construction of a tangent to a circle तो 11.2 तो करनी है 11.1 आपने नहीं करनी only first question ही करना है अब एक बार यह तो होगया remove का topic अब एक बार देख लें कि board में जो topic wise रिखा हुआ है यह three chapters देख लें eight chapter तक discuss कर चुके है तो ninth chapter आपका है height and distance में है simple problems of height and distance problem should not involve more than two right angles इसमें angles जो इसकी जो angle की value जो 90 से ज़्यादा नहीं आएगी angle of elevation depression should only be 30 45 और 60 तो यह भी पहले भी यही था कि 30 45 और 60 एंगल ही आता है एक ही exercise है ऐसे हमारा chapter 10 है chapter 10 था circle तो circle में हमारा है tangent to a circle and point of tangent तो कुछ इसमें theorem से हैं the tangent of any point is perpendicular to the radius the length of tangents are equal तो 10th chapter में हमारी first exercise impulse definitions है और second exercise में only 12 question है तो इतना ही topic है ऐसे construction chapter है हमारा division of line segment in given ratio तो जो 11.1 का first question है वो आपका यही है कि एक line segment को किसी ratio में divide करना है और 11.1 के बाकी question नहीं करने और second topic है इसमें tangents to a circle from a point outside it तो यह आपकी 11.2 x जो है यह यही है next देखे chapter 12 चप्टर 12 है हमारा area related to circle तो area to related to circle में देखी क्या ड्लीट हुआ है problem on central angle 120 कि जिस question में 120 degree का angle था वह आपका ड्लीट हो चुका है तो पर हमारा question example 3 है इसमें जो एंगल था वह हमारा 120 डिग्री था तो एक तो यह question प्लीट हुआ है और एक आपका हमारा exercise के अंदर question number 7 है इसके अंदर हमारा 120 डिग्री एंगल था तो only एक example और question प्लीट हुआ है बाकी आपका 12th chapter जो है वह सारा का सारा ही हमने करना है next हमारा है chapter 13 chapter 13 है हमारा surface area and volume तो surface area and volume में जो topic remove हुआ है देखे topic removed surface and area and volume frustum of a cone तो frustum of cone का मेंसा है कि जो exercise third exercise थी वोट लीट हुई है तो exercise one जो है 13 chapter की वो भी आमने यासी करनी है क्योंकि वो हमारी surface area of cuboid cone sphere इनकी थी और जो हमारी 13.2 है वो भी यह है वो भी हमने करनी है 13.1 भी करनी है 13.2 भी करनी है और जो हमारी 13.3 है वो भी करनी है यह भी सारा वही है sphere cone cylinder और hemisphere इस टाइब से अब first time of cone जो है वो हमारी exercise 4 था तो जो हमारी exercise 4 था 13.4 है यह अब डिलीट हो चुकी है तो 13 chapter में exercise 1,2,3 है हमारी यह तो हमने 80 करनी है बट जो हमारी exercise 13.4 है वो आपकी डिलीट हो चुकी है next देखे chapter 14 हमारा है stats तो statics में देखे क्या topic remove हुआ है stat में हमारा topic remove हुआ है step deviation method for finding the mean and cumulative frequency graph एक तो आपका step deviation method method remove हुआ है mean कालने का और एक हमारा cumulative frequency method तो इसमें 14.1 exercise में हमारे 3 methods थे तो 3 methods में से जो हमारा step deviation method है वो आपका डिलीट हो है step deviation means यह वाड़ा method जिसका फोर्णा था x mean is equal to a plus sigma fi y by sigma fi multiply h तो यह मारा step deviation method जो है यह अब हमारा डिलीट हो चुका है यह हमने नहीं करना बाग की वैसे जो other two methods है वो हमने 14.1 के करने है 14.2 exercise हमारी मोड की है यह हमने आस्टी सारी करनी है 14.3 exercise हमारी median है median भी हमने आस्टी करना है जो 14.4 exercise है यह हमने नहीं करनी 14.4 exercise हमारी क्या है cumulative frequency polygon जिसको हम ओगिव कहते थे तो इसमें हम पहले frequency को cumulative frequency में change करते थे तो यहीं बड़ा टोपिक जो है यह हमारा cumulative frequency graph और step deviation remove हो चुका है तो यह दो टोपिक नहीं करने बाकि आपने 14 chapter exercise ही सारा करना है 14.1,2,3 exercise करनी है mean के 3 methods आपको पताए थे direct method step deviation और shortcut method तो step deviation नहीं करना other two method करने है mean का एक ही method था median का भी एक ही method था और last में o give frequency graph भी कहते हैं यह हमारा नहीं है topic next हमारा chapter है 15 chapter probability तो chapter 15 जो हमारा probability है इसमें भी देखिए topic कौन सा remove हुआ है topic remove chapter 15 probability not deletion तो means chapter 15 में से भी कुछ भी delete नहीं हुआ तो chapter 15 जो है इसमें से कुछ नहीं हुआ है स्टीजी करना है जो भी हमारे पास questions है book में all examples and all exercise यह सारा का सारा आमने करना है तो आपको मैंने हर chapter wise full detail बता दी है किसी को फिर भी doubt हो तो आप मुझे comment box में send कर सकते हैं मैं आपको आपकी जो भी confusion होगी वह दूर करूंगा तो यह आपको स्टार्टिंग में वीडियो स्टार्टिंग में आपको एक बात मैंने बताई थी दुबारा से क्लियर करना जाता हूं कि आपने यह जो टोपिक रिमूव हुए है वह भी करने हैं सिर्फ यह तो एक्जाम पॉइंट ओफ यू के लिए मैंने आपको बताएं कि यह रिमूव हुए है वैसे आपने जो आपके पहले का स्लेवस है वह स्टीज ही हमने सारा का सारा करना है इसका रिजिन यह है क्योंकि आपने हाइर स्टेडी में जाना और वहां पर जो टॉपिक रिमूव हुए है यह भी यूज होंगे तो इटमिस हम यह तो आपने की टैन्थ क्लास करके और बस इसके बाद नहीं करना आगे हाइर स्टेडी में हमें कंपल सरी है कि यह सारे टॉपिक यूज करने बढ़ेंगे तो इसलिए आप सारा स्लेवस क करेंगे सिर्फ जब हम एक्जाम की त्यारी करेंगे तो उस टाइम यह टॉपिक रिमूव कॉम छोड़ देंगे थैंक्स पूर वाचिंग प्लीज शेयर लाइक और सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्यू वेर मैच